हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज रक्षाबंधन का खास त्योहार है और इस खास त्योहार के उपलक्ष्य में मैं आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। दोस्तों, आज की चर्चा में हम लोग बात करने वाले हैं एक बेहद महत्वपूर्ण विषय पर, और यह विषय निश्चित तौर पर आपके लिए बहुत ही उपयोगी हो सकता है, क्योंकि इस विषय का जुड़ाव आपकी पढ़ाई से है और इसमें भी इस विषय का जुड़ाव जो रिवीजन की तकनीक होनी चाहिए, जो रिवीजन का तरीका होना चाहिए, उससे भी है, है ना। कई बार आप सभी के मन में सवाल आता होगा कि आखिर रिवीजन कैसे करें, है ना। रिवीजन यदि नहीं करते हैं तो फिर चीज़ें याद नहीं हो पाती हैं, जो भी आप पढ़ते हैं वह भूल जाते हैं। तो इस स्थिति से कैसे हम उबरें, इसको लेकर के यह ज़रूरी है कि आपको रिवीजन का तरीका, रिवीजन की तकनीक मालूम होनी चाहिए और इस लिहाज से यह जो कार्यक्रम है आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है। चलिए आज की इस टॉपिक को देखते हैं कि करके समझते हैं कि इसमें क्या कुछ महत्वपूर्ण बातें आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता है। दोस्तों, जब भी आप कोई भी पढ़ाई करते हैं, कोई भी विषय आप पढ़ रहे होते हैं, तो उस विषय में जिस भी टॉपिक को आपने पढ़ने के लिए चुना है, है ना, तो इसको आप एक से दो बार यदि पढ़ते हैं तो फिर उस टॉपिक को लेकर के आपकी समझ विकसित होती है। ये मैं एकदम स्पष्ट तौर पर नहीं कह सकता कि यदि किसी भी बंदे ने, किसी भी स्टूडेंट ने किसी एक टॉपिक को एक बार में पढ़ा और उसे सब कुछ समझ में आ गया, इट मे पॉसिबल है ना, यह हो भी सकता है कि भाई किसी को एक बार में ही सब कुछ समझ में आ जाए, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है ना कि किसी को एक बार नहीं बल्कि दो बार, तीन बार में उसे समझ में आ जाए। तो यहां पर देखो, सबसे पहली जो जरूरत है आपको रिवीजन के स्तर पर कि आपने जब एक से दो बार में पढ़ाई की है किसी भी टॉपिक को लेकर के, तो उसमें जो फर्स्ट पॉइंट है नोट करने लायक वह यह है कि इस टॉपिक के खास टर्म्स को या फिर खास कॉन्सेप्ट को आप राइट डाउन कीजिए, यानी कि खास बिंदु को नोट करना, है ना, यह जरूरी है। जब आप इस खास बिंदु को नोट करते हैं तो फिर एक क्लैरिटी हो जाती है कि आपने इस टॉपिक में इस बिंदु को समझने पर फोकस किया है, ठीक है। देन फिर जो दूसरी बात आती है वह यह है कि आपने जो भी टॉपिक पढ़ा उस टॉपिक में जो आपको समझ में नहीं आया उसे आप रेखांकित कीजिए। जो पक्ष समझ में नहीं आया उसे रेखांकित करना, है ना। जब आप उसे रेखांकित करते हैं तो फिर जब आप अगली बार उसे पढ़ते हैं तो फिर उस पर खास अब फोकस करते हैं कि अच्छा ये टॉपिक मैंने जब पहली बार में पढ़ा था तो यह जो पार्टिकुलर कंटेंट है, कंटेक्स्ट है, ये मैं सम, नहीं समझ पाया या नहीं समझ पाई, ठीक है। इससे एक क्लैरिटी हो जाती है कि ठीक है, इस पार्टिकुलर टॉपिक में मुझे यहां पर अच्छे से समझना होगा, ओके। तीसरी जो बात आ जाती है यहां पर समझने की, वह यह है कि जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ें उसको अगले दिन अगले दिन फिर से पढ़ें, है ना, अगले दिन आप फिर से पढ़ें। उदाहरण के तौर पर आज मान लो कि आपने पॉलिटी का विषय उठाया, इस पॉलिटी के विषय में आपने मौलिक अधिकार में पढ़ाई की। मौलिक अधिकार में जो भी आपने पढ़ा, जो भी आपने समझा, वो तो आपने नोट कर ही लिया, लेकिन उसमें जो महत्वपूर्ण बिंदु है उसी को नोट करना है। इसके अलावा जो आपको समझ में नहीं आया उसे आपने अंडरलाइन कर लिया, उसको आप फिर से समझेंगे, ठीक है। तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है कि अब जब आप कल पॉलिटी पढ़ेंगे तो इसे फिर से रिवाइज कीजिए जो आपने आज पढ़ा था, है ना। ये ध्यान में रखना है। ऐसा नहीं कि आज जो पढ़ाई की उसके बाद ठीक आगे अगले दिन हम फिर आगे बढ़ गए, पीछे जो आपने पढ़ा उसे देखा ही नहीं। पीछे जो आपने पढ़ा है उसे देखना सबसे अधिक जरूरी है, है ना। तो अगले दिन फिर से पढ़ें और दिन फिर अगला जो पॉइंट आता है इसमें समझने का वह यह है कि साप्ताहिक रिवीजन, है ना, साप्ताहिक रिवीजन बहुत जरूरी है। आपने मान लीजिए कि सोमवार से लेकर के और शनिवार तक कोई भी विषय पढ़ा है और इस विषय में आपने जितनी भी पढ़ाई की, पांच घंटा छह घंटा जितना भी आपने पढ़ा, वह आपका एक कंटेंट तैयार हो गया कि हाँ भाई आपने इतनी पढ़ाई की है। लेकिन ये तभी आपके दिमाग में सस्टेन करेगा, तभी आपके मन मस्तिष्क में सस्टेन करेगा जब आप उसे रविवार के दिन रिवाइज करते हैं, है ना। रविवार को रिवाइज, कंप्लीटली रिवाइज। अब देखिए यहां पर जो आपका रिवीजन हो रहा है दो स्तरों पर हो रहा है। एक तो रिवीजन हुआ कि भाई अगले ही दिन, आज हमने पढ़ाई की तो अगले दिन यानी कि कल हमने रिवाइज किया, फिर परसों जब पढ़ाई करनी है तो आज और कल दोनों का रिवाइज किया। बात समझ में आ रही है ना? इस तरीके से इसको मैं ऐसे कहूं तो मंडे Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे। मंडे को जो आपने पढ़ाई की ये आपने ट्यूसडे को रिवाइज किया, वेडनेसडे को आपने मंडे और ट्यूसडे दोनों की जो पढ़ाई की उसको भी रिवाइज किया। वेडनेसडे के बाद जब हम थर्सडे को आते हैं तो मंडे, वेडनेसडे और सॉरी मंडे, ट्यूसडे और थर्सडे, वेडनेसडे, इन तीनों दिन जो पढ़ाई की ये अब थर्सडे के दिन रिवाइज हुआ, है ना। और इस तरीके से ये कंप्लीट रिवीजन होता चला जाएगा। तो मेरी बात आप समझ पा रहे होंगे कि आपका जो एक टॉपिक का रिवीजन है ये एक सप्ताह में कितनी दफा हो चुका। हर बार जब आप नया चैप्टर स्टार्ट करते हैं तो नए चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले जो पीछे आपने पढ़ा है उसे रिवाइज यदि आप करते हैं तो मेरी बात मानिए, मेरा विश्वास कीजिए कि आप इतना आसान, इतना सहज महसूस करने लगेंगे कि आपको लगेगा कि अरे ये तो मेरी चुटकियों में है, है ना, मेरी टंग पर है, मेरी जीभ पर है, कुछ भी आप पूछ दो, क्योंकि आपने इतनी बार उसे रिवाइज कर लिया है। और देन फिर रविवार के दिन एक कंप्लीट रिवीजन उसका किया जा सकता है, ठीक है। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है यहां पर रिवीजन को मद्देनजर रखते हुए कि आखिर किस तरीके से हम रिवाइज करें ताकि हमें कोई बात याद रह सके। तो देखो, रिवीजन के लिए एक जो पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा वह है कि जो भी कॉन्सेप्ट आपको याद ना होता हो, है ना, कई बार ऐसा होता है कि भाई कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा है, वो याद नहीं हो पा रहा है, जो भी कॉन्सेप्ट समझने में देरी होती हो या याद करने में मुश्किल होती हो, है ना, कई बार ऐसा होता है ना, कमेंट में बता दे चलना भाई, होता है या नहीं होता है, तो मुश्किल होती हो तो ऐसे में जनरली हम क्या करते हैं, हम हार मान जाते हैं, हम सोचते हैं कि अरे छोड़ो, हटाओ उसे, हाँ, उससे अब मेरा कोई लेना देना नहीं। लेकिन ऐसा नहीं करना है, बल्कि आपको यह करना है कि ऐसे में आपको दो तकनीक अपनानी है। एक तो आप चार्ट बना करके, चार्ट नहीं बनाना है, है ना, गोलगप्पे का चार्ट बना करके आप उस कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं, है ना। कुछ आप फिगर बना कर करके, कुछ आप इस तरीके से डायग्राम बना कर करके उसको समझ सकते हैं, ठीक है। दूसरी महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि आप चाहे तो पॉइंट वाइज फॉर्मेट में, पॉइंट फॉर्मेट में आप उसको समझ सकते हैं, है ना।
पॉइंट फॉर्मेट में लिखकर। जब आप जब आप उसे पॉइंट फॉर्मेट में लिखते हैं तो फिर वह जो एक कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट आपको लग रहा होता है वह फिर आसान हो जाता है और देन फिर आप अच्छे से उसको रिवाइज कर पाते हैं, है ना। तो रिवीजन के मद्देनजर ये जो महत्वपूर्ण विधियां हैं, ये जो महत्वपूर्ण स्टेप्स हैं, तकनीक हैं, इसको आप इस्तेमाल में लाइए, निश्चित तौर पर इससे आपको फायदा मिलने वाला है। आज की चर्चा अब हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं, लेकिन चर्चा की समाप्ति से पहले एक और महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं कि आज रक्षाबंधन का विशेष त्यौहार मनाया जा रहा है और इस उपलक्ष्य में StudyIQ IAS टीम के माध्यम से आप सभी के लिए खास तोहफा दिया गया है। यदि आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आज ही दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए इसमें इनरोलमेंट ले सकते हैं और जीएस का कंप्लीट कोर्स इसके जरिए पूरा कर सकते हैं। अपना ख्याल रखिए और इस त्यौहार को अच्छे से मनाइए। All the best.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।